दिवाली के सीजन को देखते हुए मिलावट खो और सक्रिया हो गए हैं कोई मिठाई में मिलावट कर रहा है तो कोई दूद घी में जिसे देखते हुए फूट सेफटी डिपार्टमेंट आक्शन मोड में आ गया है और ताबर तोड कारवाई की जा रही है स्क्रीन पर दिख रही ये तस्वीरें आपको टेंशन में डाल सकती है क्योंकि कहीं आप भी तो नकली दूद नहीं पी रहे हैं कहीं आपके घर भी लाई गई मिठाई में मिलावट तो नहीं है जमीन पर बहाया जा रहा है ये सिंथेटिक दूद है जो पीने के लाइक नहीं है लेकिन फिर भी मार्केट में धढले से बिक रहा है रोजाना 5000 से 7000 लीटर के खरीब ये दूद हजारों घरों में पहुच रहा है और अंजाने में लोग इसे पी भी रहे हैं यूपी के बुलन शहर में खादी सुरक्षा विभाग ने ये दूद की नदी बहाई जहां बड़ी कारवाई करते हुए 700 लीटर सिंथेटिक दूद को नश्ट किया गया और घाल। सुरक्षा विभा के मताबिक यहाँ चीलिंग-सेंटर गे नाम पर तीटिक दूद का काला कारवार चल रहा था और घाजियाबाद से लेकर लटाय्यक्रा की नकली दूद विख रहा थह ये ये विक्ति और स्टीलिंग सेंटर के आड़ में कुछ नकली दूद का काम भी कर रहा था, तो इसे रात हमारी टीम ने रखे हातों वहां पर पकड़ा है, ये रिफाइंड तेल और मिल्क पाउडर और कुछ अन्य केमिकल्स मिला के खोड़ा सा नकली दूद बना रहा है उसको बाकी जो कलेक्शन से दूद है, उसमें मिलाके उसको सप्लाई कर दाता है, इसकी सप्लाई जादता दाजवाद और मिल्डी में है, और आस पास के छेपर में भी ओन डिमांड ये को सप्लाई दे दाता है, खुशालपुर गाउं में सिंथेटिक दूद का धंदा जादता है, जो पोर्डर है, वो सेंपल के लिए बेद दिया, दूद का सेंपल भी दिया यहां से, उन्हें खाली संसे हुआ था, जादता है, उन्हें ने सेंपल उठा लिए जाच के लिए वो आगे बेद दिये गए हैं सिंटर से नमूने जाच के लिए लेबुरेटरी भेजे गए और जाच रिपोर्ट आने के बाद बड़ी कारवाई की जाएगी, वहीं मुरैना में खादी विभाग ने मिल्क एक फैक्टरी पर छापा मारा और मौके से 40 कुइंटल मिल्क एक और बर्फी जब्त की, जिसकी खीमत करीब 8 लाग रुपए है, सिविल लाइन थाना खिशेतर में चल रही इस फैक्टरी से विभाग ने मिल्क एक और बर्फी के नमूने लिए और फैक्टरी में रखे रिफाइंड तेल, पाउडर, केमिकल के सेंपल, जाच के लिए भेज दिये गए, सोनी पत में भी फ फूड सेफ्टी में वहाग के अधिकारियों ने मिलावट खोनों के चिताबनी दी, कि अगर कोई मिलावट खोनी करते मिला, तो उसके खिलाफ सक्त कारवाई की जाएगी जगा जगा फूड सेफ्टी विभाग ताबर तोड़ चापे मारी कर रहा है, मैसेज क्लियर है कि कि किसी भी मिलावट खोन को बख्षा नहीं जाएगा